इस गाड़ी में कल बीती रात एक चोर आता है और इसका जो पीछे खड़ी गाड़ी के जो पीछे का इससा होता है उसके राइट इन साइड वाला ग्लास तोड़कर गाड़ी में अंदर गुस्ता है और लगबख 45 अजजार रुपय का नुक्सान करके चला जाता है देखिए ये शीशा उस चोर ने तोड़ा है यहां से वह एंटरी की है और एंटरी करने के बाद इसमें लगा जो music system जो company के दुवारा है था led वाला music system दो काफी costly होता है बहुत महंगा आता है उस music system को निकाल कर ले गया और इस पूरे मामले में आपको बता हूँ उसको 18 मिनट लगे यह गाड़ी लगबख एक साल पुरानी है और इस नई गाड़ी में इतनी बड़ी वारदात हुई है हम आपको बताएं कि घर के बाहर खड़ी हुई थी एक चोर आता है वो पूरा CCTV कैमरे में नजर आ रहा है एक बार CCTV फुटेज में आपको दिखा देता हूं जो तस्वीरे ह रामगंसाना शेत्र के जो रामबाग इलाका है वहाँ पर हुई है यह पूरी वारदात चोरों के होसले इतने बुलंद होते जा रहे हैं सुबह मैंने आपको एक तस्वीरे दिखाई थी जिसमें आपको दो चोर डंडा सरिया और पत्तर लेकर दिखाई दिएते हैं जो रा इस सब तोड़कर आच तोड़कर और चोर है उसने अंदर गुशा है और अंदर गुशने के बाद कि मुजिक सिस्टम जो कमपनी से लगावा आता है और उसकी कीमत 45 लाद रुब गरी बताई जा रही है वह मुजिक सिस्टम चोर कर ले गया कि देखे यह सी से टीवी लगा हुआ है आप देखे यह वह जगह है यह वाइट वाली जो गाड़ी है यह वाइट वाली गाड़ी है और यह रहे एक सेकंड बैप पीछे लिजे तवरा सा देखे यह समय है देखे 289-2024 और यह जो वारदात है कल रात लगबक बारा बज़े के बाद के वारदात है ये चोर आ रहा है और आने के बाद चोरी की वारदात को अंजाम देगा पीछे रखी गाड़ी के आगे से जाएगा देखिए और पीछे का जो शीशा है वो तोड़ेगा और अंदर गाड़ी में गुसेगा गाड़ी में गुसने के बाद चोरी की वारदात को अंजाम देखे पार्किंग में गाड़ी लगाते हैं तो साथदान हो जाएं ऐसे चोरो से देखे वो पहले देख रहा है रेखी कर रहा है कि उसको कोई शीशा तोड़ते हुए देख तो नहीं रहा है उसके बाद हुंडाई की वेन्यू गाड़ी कि पीछे का इससा तोड़ेगा और तोड़ेने के बाद अंदर प्रिवेश करेगा और 18 मिनट पूरे 18 मिनट जैसा यह भाईया है कहना बता है आपने अपना योगेश भाईया है जिनकी यह गाड़ी है उन्होंने बताया बोले भाईया कम से कम 18 मिनट तक वो गाड़ी के अंदर रहा पूरा मीजुक सिस्टम चुराया उसके बाद वो मीजुक सिस्टम चुरा के जाता हो आभी नजर आ रहा है यह कोई आसपास का कोई तो नहीं है आपके कोई ऐसा लग रहा है आपको देखने से कुछ नहीं बहुत पहरी बारी इस तरह का देखा गया है आगे लो इसको आगे लो थोड़ा सा परवड करो भी आपको देखिए यह चोर है अब वो आगे यह देखिए अंदर तोड़ दिया उसने किलास अंदर जा चुका है हो यह देखें मॉबाइल के लैड जलाई है उसने यह आपको थोड़ा सा दिख रहा होगा हो जाला मॉबाइल के लैड जलाई है और मॉबाइल के लैड जलाने के बाद में उसने अपना औजार निकाला होगा उस और औजार के जरीए इस पूरी घटना को अंजाम दिया होगा योगेज जी हैं जिनके घर पर बाहर खड़ी ये गाड़ी के में पूरी वारदात कैद हो गई है CCTV कैमरों में कैद होई है गनीमत रही के योगेज जी ने पहले ही अपने घर के बार CCTV कैमरे लगाए होई थे वरना इस चोर का पता नहीं चल पाता पुलिस तक ये CCTV जो फूटेज हैं वो योगेज जी ने पुलिस को रामगन साना पुलिस को महिया करा दिये हैं उनको दे दिये हैं देखते हैं कितनी जल्दी पुलिस इस पुरे मामले में संग्यान लेते हुए इस चोर को पकड़ती है क्योंकि ऐसी ही बड़ी बारदात आज अजे नगर में भी हुई है जहां पर चोरों ने सुने मकान के ताले तोड़े हैं लेकिन एक लॉक ऐसा लगा वा था उस लॉक को वो तोड़ नहीं पाया और नाकाम रहे है जिस से वो चोरी नाकाम हो गई लेकिन उनहाने फिर भी तीन ताले तोड़ लिए उसके बात जब उनको पता चला कि सा मने वाले … दीखिए यह निकल गया तो सामने वाले घर में जो कैम्र कामरों को तोड़ने की कोशिश करी और लेकिन वो गैमरे से बचनी भाई जिसमें एक की पैचान हुई है उस अजेनगर वाले में देखिए ये निकला है लेकर साफदान हो जाओ भाई अगर घर के बाहर आप भी गाड़ी घोड़े खड़े करते हो ऐसे चोरों से साफदान हो जाओ देखो ये म्यूजिक सिस्टम इसके हाथ में है और अगर ये चोर आपको कहीं भी नजर आए इस तरह का व्यक्ति तो आप संबंदित थाने में इसकी शिकायत दे सकते हैं देखिए इसके हाथ में नजर आ रहा है पूरा जो डबा पूरा है लगबा पूरा जो इनका कांच और करें खड़ी रहती है और ऐसी वार्दात पिछले एक दो साल पहले भी थी किसी कार के अंदर आग भी लगा दी थी अभी आज कल रात को मेरे यहां गर पर हुई है यहां गाडी पर रेगुलर यहां ही खड़ी करता हूं जबकि मैंने इसकी सेविंग के लिए थोड़ा सेफ अब यहां पुलिस थाने में रामगन थाने के अंदर पुलिस मैंने शिकायत दे दी थी और उन्होंने यहां से एक चौकी से एक को डेप्यूट भी करा था जो आकर यहां देखकर और पूरा मुका मुहाइना करकर गए है अच्छा बही आप मुझे यह बताओ जो चोर है व आगे की भी हमने फुटेज देखिये तो वहां जाता हुआ दिख नहीं रहा है तो हो सकता है उस वह पूरे इस एरिया से परिचित है जिस हिसाब से वह आया है क्योंकि उसको यहां पता है कि किस एरिया में हमार को जाकर जहां से हम फुटेज कम से कम वह कैप्चर हो पाए तो दोस्तों यह जो चोर इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें ताकि और लोगों तर यह वीडियो जा पाए और पैचान जल्दी से जल्दी हो जाए तो समबंदी थाना पुलिस को इसकी शिकायद दें ताकि ऐसे चोर पकड़े जाए स्वामी जेशनल के फेस्बूक पेच को लाइक करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद